नमस्कार सभी प्यारे विद्यार्थियों को, मैं कपिल चाहर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार TOPTAK पर, जहां हम सभी लोग आपको TOPTAK पढ़ाएंगे और TOPTAK पहुंचाएंगे। भाई वीडियो की इस श्रृंखला में आज आपके लिए मैं लेकर आया हूं भारतीय संसद के बारे में। भारत की संसद के बारे में आप हम देखेंगे, Parliament ऑफ इंडिया की हम लोग बात करेंगे। एक चीज आपको याद रखना है, जब बात आती है कि भारत में संसदात्मक व्यवस्था कहां से ग्रहण की गई है, पार्लियामेंट्री सिस्टम सबसे पहले कहां से लिया गया हमारे यहां, तो आपको याद रखना है ब्रिटेन के संविधान से हमारे यहां पर संसदात्मक व्यवस्था या पार्लियामेंट्री सिस्टम को ग्रहण किया गया है। यहां पर आपको एक चीज याद रखना होगा कि भारत की संसद की अगर हम बात करें तो भारत की संसद किस प्रकार की है, तो आपको याद रखना है भारत में द्विसदनीय व्यवस्था को अपनाया गया है, बाई कैमरल सिस्टम को अपनाया गया है। एक क्वेश्चन आप लोगों को प्रारंभ में ही यहां पर दे देता हूं, जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स पे देना है। मुझे बताइएगा कि कब भारत में, कब भारत में विधायिका को पहली बार द्विसदनीय बनाया गया था, किस, या फिर आप ऐसे कह लीजिएगा किस अधिनियम के द्वारा भारत में विधायिका को द्विसदनीय बनाया गया था, इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। यहां पर बाई कैमरल सिस्टम का मतलब क्या है, द्विसदनीय व्यवस्था का मतलब क्या है, तो आपको याद रखना है हमारे यहां पर संसद जो है उस संसद में दो सदन कार्यरत हैं। दो सदनों के रूप में कौन है, तो आपको याद रखना है राज्यसभा और lok sabha. लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि संसद के अंग कौन-कौन से होते हैं या संसद के अंग कौन-कौन से हैं, तो आपको याद रखना है अनुच्छेद उनासी, आर्टिकल 79 की अगर मैं बात करूं तो अनुच्छेद उनासी के अनुसार राज्यसभा, lok sabha और आपके राष्ट्रपति, जब इन तीनों को आपस में मिलाया जाता है तो भारत की संसद की संरचना बनती है। आपको यहां पर यह भी याद रखना है कि अनुच्छेद उनासी के अनुसार राष्ट्रपति महोदय को संसद का अभिन्न अंग कहा गया है, यह भी आपको साथ में जोड़कर याद रखना है। अब बात यह आती है दोनों सदनों के बारे में बात करते हैं, राज्यसभा और lok sabha के बारे में। अगर आपसे पूछा जाए राज्यसभा की संरचना किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद 80 के तहत, और lok sabha की संरचना का उल्लेख कहां पर है, तो अनुच्छेद 81 के तहत। ठीक है, अब आपको यहां पर यह चीज और याद रखनी है कि राज्यसभा के बारे में कुछ फैक्ट जो एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए काफी महत्वपूर्ण रहेंगे। राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है, याद रखिएगा, इसे अपर हाउस भी कहा जाता है। इसके अलावा आपको याद रखना है राज्यसभा जो है ये परमानेंट हाउस हुआ करता है, परमानेंट हाउस भी कहा जाता है। स्थायी सदन का मतलब क्या है कि राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता, है ना। ये चीज आपको याद रखना है कि राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता या राज्यसभा का कोई कार्यकाल निश्चित नहीं किया गया है। व्यवस्था ये बनाई गई है कि राज्यसभा के कुल सदस्यों में से एक बटा तीन सदस्य प्रति दो वर्ष के बाद अवकाश ग्रहण करते हैं, तो इस प्रकार से एक सदस्य का कार्यकाल जो है वो छह वर्ष हो जाता है। इसी वजह से राज्यसभा को क्या कहा गया है, स्थायी सदन कहा जाता है।
इसके अलावा आपको याद रखना है राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी चाहिए, तो आपको याद रखना है 30 वर्ष आयु होनी चाहिए। किसके लिए? राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए। इसके अलावा राज्यसभा की कुल सदस्य संख्या कितनी हो सकती है, तो 250 हो सकती है, और वर्तमान में कितनी है तो आपको याद रखना है 245। आपको एक और चीज याद रखना है, अनुच्छेद 80 के तहत ही राष्ट्रपति महोदय जो हैं वो 12 सदस्यों को राज्यसभा में मनोनीत भी करते हैं, है ना। 12 सदस्य राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में मनोनीत किए जाते हैं। इसके अंदर 245 के अंदर 12 सदस्य जो हैं वो कौन होंगे? राज्यसभा में राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत सदस्य। और ये जो सदस्य मनोनीत किए जाते हैं ये साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा, कौन कौन से आपको याद रखना है चार क्षेत्र। सबसे पहले साहित्य यानी लिटरेचर, इसके अलावा विज्ञान यानी साइंस, इसके अलावा समाज सेवा यानी सोशल सर्विस, और इसके अलावा आपको याद रखना है, है ना, साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा, यानी चौथा क्षेत्र आपको याद रखना है वो है कला, जो है आपका आर्ट। तो साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा और कला के क्षेत्र से 12 सदस्यों को राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में मनोनीत किया जाता है। इसके अलावा आपको याद रखना है कि राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कौन लोग करते हैं, तो राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव जो है वो संबंधित राज्य के विधानसभा के सदस्यों के द्वारा किया जाता है, ये आपको याद रखना है। lok sabha की अगर हम बात करें, lok sabha की संरचना का उल्लेख अनुच्छेद इक्यासी में। इसके अलावा lok sabha को निम्न सदन कहा जाता है, इसे लोअर हाउस कहा जाता है, अस्थायी सदन भी कहते हैं, टेम्पररी हाउस कहा जाता है। कारण क्या है तो आपको याद रखना है, रोज जो आपकी लोक lok sabha है, है ना, जो आपकी lok sabha है, इस lok sabha का कार्यकाल पांच वर्ष होता है। बयालीसवें संविधान संशोधन के अला-, के अनुसार आपको याद रखना है कि lok sabha का कार्यकाल जो था उसे छह वर्ष कर दिया गया था, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के बाद आपके lok sabha के कार्यकाल को फिर से पांच वर्ष कर दिया गया। तो अगर आपसे क्वेश्चन आता है lok sabha का कार्यकाल कितना होता है तो आपको बताना है पांच वर्ष। और एक और चीज, lok sabha को समय से पहले राष्ट्रपति के द्वारा भंग किया जा सकता है, इस आधार पर इसे अस्थायी सदन कहा जा रहा है। इसके अलावा lok sabha को लोकप्रिय सदन के नाम से भी जाना जाता है, lok sabha को जनता का सदन भी कहा जाता है, हाउस ऑफ पीपल्स भी इसको कहा जाता है। इसके अलावा lok sabha में सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु व्यक्ति की 25 वर्ष होनी चाहिए। और भैया कुल सदस्य संख्या lok sabha की कितनी हो सकती है तो पांच सौ बावन हो सकती है। इन पांच सौ बावन में आपको याद रखना है ये पांच सौ बावन हो सकती है, ये लास्ट है आपका, ठीक है। तो इन पांच सौ बावन सदस्यों में आपको पता होगा दो आंग्ल भारतीय सदस्य भी हुआ करते थे। अनुच्छेद 331 के अनुसार यदि राष्ट्रपति को ऐसा लगता है कि lok sabha की सदस्य संख्या में आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों का उचित प्रतिनिधित्व नहीं है तो राष्ट्रपति अनुच्छेद 331 के तहत lok sabha में दो आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों को मनोनीत कर सकते थे।
लेकिन यह व्यवस्था वर्तमान में समाप्त कर दी गई है क्योंकि दो आंग्ल भारतीय सदस्यों को अब मनोनीत करने का कोई औचित्य नहीं समझा जा रहा है। तो आपको याद रखना है, इससे पहले तक आपके lok sabha की सदस्य संख्या वर्तमान की अगर हम बात करें तो दो आंग्ल भारतीय सदस्य वर्तमान में मौजूद नहीं है। तो यहां पर आपको याद रखना है, इस समय पर 543 सदस्य जो हैं वो आपके lok sabha के सदस्य संख्या में माने जाएंगे। क्लियर है? इसके अलावा आपको यहां पर याद रखना है कि राज्यसभा और lok sabha की संरचना में मुख्य मुख्य बात है जो एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे की तरफ यहां पर चलते हैं, कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेदों की बात कर लेते हैं जो आपको आ, संसद के बारे में, Parliament के बारे में याद रखने हैं। अनुच्छेद बयासी क्या कहता है? अनुच्छेद बयासी कहता है प्रत्येक जनगणना के पश्चात सीटों का समायोजन, है ना। अनुच्छेद बयासी आपसे कहता है कि भैया जैसे ही जनगणना की जाएगी तो प्रत्येक जनगणना के बाद में आपकी lok sabha और राज्यसभा या फिर आपकी संसद की सीटों का समायोजन किया जाएगा। लेकिन आपको यह भी याद है कि यह आपके संविधान संशोधन के द्वारा यह निश्चित कर दिया गया है कि 2026 से पहले सीटों का कोई भी समायोजन नहीं किया जाएगा और 2026 में जो सीटों का समायोजन किया जाएगा उसके लिए 2001 की जनगणना को आधार बनाया जाएगा। वो संविधान संशोधन कौन सा था यह आपको मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर बताना है, क्योंकि एक क्लास में संविधान संशोधन पर स्पेशल आपके लिए पहले ही ले चुका हूं। तो मेरे बहादुरों सही आंसर दीजिएगा। अनुच्छेद तिरासी की अगर हम बात करें तो ये सदनों की अवधि के बारे में बताता है। सदनों की अवधि या फिर टर्म ऑफ ऑफिसेज की अगर हम बात करें तो मैं आपको बता चुका हूं कि आपकी राज्यसभा जो है, राज्यसभा की कोई अवधि निश्चित नहीं की गई है क्योंकि वो स्थायी सदन है, जबकि lok sabha के सदन की अवधि की बात करें तो वो पांच वर्ष है। अनुच्छेद पिचासी जो है ये संसद के सत्रों का उल्लेख करता है। संसद के सत्रों की अगर हम बात करें तो संसद के सत्रों को आहूत करने, संसद के सत्रों को सत्रावसान करने या फिर lok sabha को भंग करने का अधिकार अनुच्छेद पचासी के तहत राष्ट्रपति को प्रदान किया गया है। संसद के दो सत्रों के बीच में अधिकतम छह माह का समय हो सकता है, यह भी आपको याद रखना है। अनुच्छेद सत्तासी के तहत राष्ट्रपति के विशेष अभिभाषण के बारे में उल्लेख मिलता है, स्पेशल एड्रेस के बारे में उल्लेख मिलता है। अनुच्छेद नवासी में राज्यसभा के अधिकारी यानी राज्यसभा के सभापति और राज्यसभा के उपसभापति पद का उल्लेख किया गया है। और आपको पता होगा कि राज्यसभा के सभापति जो होते हैं, राज्यसभा के सभापति के रूप में आपके उपराष्ट्रपति जो है वो राज्यसभा के पदेन सभापति के रूप में कार्य करते हैं। पदेन सभापति जिन्हें एक्स ऑफिशियो कहा जाता है, आपके उपराष्ट्रपति राज्यसभा के सदस्य नहीं होते, लेकिन फिर भी उसके सदन की वो अध्यक्षता करते हैं, इसीलिए उन्हें क्या कहा जाता है, पदेन, पदेन सभापति कहा जाता है। इसके अलावा अनुच्छेद तिरानवे।
lok sabha के अधिकारियों का उल्लेख करता है, यानी lok sabha के अध्यक्ष और lok sabha के उपाध्यक्ष का उल्लेख करता है। अनुच्छेद निन्यानवे संसद के सदस्यों की शपथ का उल्लेख करता है। इसके अलावा अनुच्छेद सौ जो है ये गणपूर्ति या कोरम के बारे में बताता है, है ना। मतलब कोरम का मतलब क्या होता है, तो आपको याद रखना है कि सदन की बैठक को चलाए रखने के लिए आवश्यक सदस्यों की जो संख्या होती है उसे क्या कहा जाता है, गणपूर्ति या कोरम कहा जाता है। अनुच्छेद 108 ये आपका संयुक्त बैठक से संबंधित है, इसके बारे में भी और डिटेल में हम आगे बात करेंगे। इसके अलावा अनुच्छेद 110 ये धन विधेयक का उल्लेख करता है। अनुच्छेद 111 के तहत विधेयकों पर अनुमति के लिए उन्हें राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है। और अनुच्छेद 112 जो है ये वार्षिक वित्तीय विवरण या बजट से संबंधित विधेयक है। अनुच्छेद 112 के तहत आपके राष्ट्रपति को यह उत्तरदायित्व दिया गया है कि वह वार्षिक वित्तीय विवरण को प्रस्तुत करे या फिर करवाए, ये चीज आपको याद रखना है। अब यहां पर देखिएगा, ये तो आपके कॉन्सेप्चुअल पार्ट हो जाता है जो आपके संसद से जुड़ा हुआ है। अब यहां से क्वेश्चन जो जो बन सकते हैं उनके बारे में भी बात कर लेते हैं, महत्वपूर्ण प्रश्नों की भी बात कर लेते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन, संसद का लोकप्रिय सदन किसे कहा जाता है? अभी अभी बता के आया था lok sabha. lok sabha जो है, lok sabha आपके संसद का निम्न सदन, संसद का लोकप्रिय सदन या फिर जनता का सदन भी कहलाता है, अभी अभी बताया था। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारत के संविधान के अनुच्छेद उनासी के अनुसार निम्नलिखित में से किसे भारत की संसद के एक भाग के रूप में वर्णित किया गया है? तो आपको याद रखना है lok sabha, राज्यसभा और भारत के राष्ट्रपति। यह अनुच्छेद उनासी के अनुसार आपके संसद का ही एक अंग माना जाता है, तो इसीलिए आंसर लग जाएगा तीनों। इसके अलावा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेषाधिकारों तथा उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है? ठीक है, तो आपको याद रखना है अनुच्छेद 105। अनुच्छेद 105 जो है वो संसद के सदस्यों के विशेषाधिकार से संबंधित अनुच्छेद है, यह आपको याद रखना है। इसके अलावा यदि किसी सामान्य विधेयक पर राज्यसभा और lok sabha के बीच गतिरोध आता है तो उसका समाधान कौन करेगा? If there is a deadlock between the Rajya Sabha and the Lok Sabha, a common bill, then who will resolve it? ठीक है, तो आपको याद रखना है जब संसद के दोनों सदनों के बीच में किसी विधेयक को लेकर गतिरोध उत्पन्न हो जाता है तो उस समय पर दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई जाती है, है ना, और संयुक्त बैठक का जो डिसीजन निकल कर आता है उसके आधार पर उस समस्या का समाधान किया जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, स्वतंत्र भारत के संसदीय इतिहास में अभी तक कितनी बार संयुक्त बैठक बुलाई जा चुकी है? तो आपको याद रखना है अब तक कुल तीन बार संयुक्त बैठक को बुलाया जा चुका है। यहां पर दो तीन बातें क्लियर कर लेते हैं। सबसे पहले आपके संयुक्त बैठक का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो अभी अभी बताया था अनुच्छेद एक सौ आठ। ठीक है, अनुच्छेद 108 के अंतर्गत दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का उल्लेख किया गया है। आपको यह याद रखना है कि यदि कोई विधेयक एक सदन से पारित हो चुका है और एक सदन से पारित होने के बाद दूसरे सदन तक पहुँच जाता है और उसके बाद फिर तीन कंडीशन, पहली कंडीशन दूसरे सदन के द्वारा विधेयक को अस्वीकार कर दिया जाता है, दूसरी कंडीशन दूसरे सदन को दू, दूसरे सदन में विधेयक को छह माह बीत चुके हैं लेकिन उसके द्वारा उस पर कोई कार्य नहीं किया गया है, और तीसरी कंडीशन के दूसरे सदन के द्वारा उसमें जो परिवर्तन किए गए या उसमें जो संशोधन किए गए उसे लेकर दोनों सदनों में एक मत नहीं है, तो उस कंडीशन में राष्ट्रपति को यह अधिकार दिया गया है कि वह संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुला सकते हैं। आपको याद रखना है कि संसद की दोनों जो संयुक्त बैठक बुलाई जाएगी उस संयुक्त बैठक में जो सामा जो विधेयक होगा उस विधेयक पर कोई बातचीत नहीं की जाएगी, उसके ऊपर केवल मतदान करवाया जाएगा और यदि उसे साधारण बहुमत से पारित कर दिया जाता है तो विधेयक को पारित समझा जाएगा। और आपको याद रखना है अब तक कुल तीन बार आपके यहां पर संयुक्त बैठक बुलाई जा चुकी है। कब कब बुलाई गई थी? एक बुलाई गई थी 1961 में, एक आपको याद रखना है 1978 में और एक बुलाई गई थी 2002 में, है ना। 1961 में किसके लिए बुलाई गई थी? तो आपको याद रखना है दहेज प्रतिबंध विधेयक। दहेज प्रतिबंध विधेयक पर 1961 में जब आपके जवाहरलाल नेहरू की सरकार थी उस समय पर आपकी संयुक्त बैठक बुलाई गई थी। दूसरी बार 1978 में बुलाई गई थी। कब बुलाई गई थी, क्यों बुलाई गई थी? तो बैंकिंग सेवा आयोग विधेयक आया था, मोरारजी देसाई की सरकार थी, उस समय पर दूसरी बार संयुक्त बैठक बुलाई गई। और तीसरी बार 2002 में आतंकवाद निवारण विधेयक आया था, उसे लेकर आपकी संयुक्त बैठक बुलाई गई थी और सरकार जो थी वो अटल बिहारी वाजपेयी जी की थी। क्लियर है? चलो अगला क्वेश्चन, संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो आपको पता है lok sabha के अध्यक्ष, lok sabha के स्पीकर जो होते हैं वो संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करते हैं। लेकिन कभी ऐसा क्वेश्चन आए कि संयुक्त बैठक की अध्यक्षता lok sabha स्पीकर तो करते हैं, लेकिन अगर lok sabha अध्यक्ष मौजूद नहीं है तो कौन करेगा? तो आपको याद रखना है lok sabha के अध्यक्ष की गैर मौजूदगी में फिर उसकी अध्यक्षता जो करते हैं वो lok sabha के उपाध्यक्ष करते हैं। अगर आप कहें कि lok sabha के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों मौजूद ना हो तो फिर उसकी अध्यक्षता कौन करेगा? तो राज्यसभा के जो आपके उपसभापति होते हैं वो आपकी उसकी अध्यक्षता करेंगे। इस तरीके से क्वेश्चन को चाहता है, अगर एग्जामिनर चाहे तो काफी ज्यादा डीप में भी ले जा सकता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, संसद के संयुक्त अधिवेशन में विधेयक पारित होता है। तो मैंने अभी अभी आपको बताया था दोनों सदनों के कुल सदस्यों के साधारण बहुमत द्वारा। कैसे? सामान्य बहुमत के द्वारा दोनों सदनों में क्या कर दिया जाता है कि भैया उसे पारित मान लिया जाता है सामान्य बहुमत से, यदि उस पर वोटिंग हो जाती है तो।
अगला क्वेश्चन आपके सामने, कौन सी प्रथा संसदीय प्रणाली को भारत की देन है? तो भैया शून्यकाल। आपको याद रखना है, आपकी संसद का जो कार्यकाल, संसद का जो कार्य अवधि होती है, सुबह 11 बजे संसद जो है वो कार्य करने के लिए बैठती है। 11 बजे से लेकर 12 बजे तक का जो काल होता है उसे प्रश्न काल का यानी क्वेश्चन आवर कहा जाता है, और 12 बजे से बाद का जो समय होता है उसे आप ज़ीरो आवर के नाम से जानते हैं, शून्य काल के नाम से जानते हैं। शून्य काल कैसी स्थिति होती है कि वहां पर प्रश्न तो बहुत पूछे जाते हैं लेकिन उत्तर देने वाला कोई नहीं होता, इसका कोई उल्लेख संसद की नियमावली में नहीं है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दो सदनों से मिलकर बनेगी? अभी अभी बताया था अनुच्छेद उनासी के तहत। अगला क्वेश्चन, संसद को भंग करने के लिए कौन सक्षम है? संसद को भंग कौन कर सकता है? तो आपको पता है भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वो संसद को क्या कर सकते हैं, भंग कर सकते हैं। इसके अलावा संसद के दो सत्रों के बीच, ठीक है, ये सत्र वर्ड लिखा है, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम कितना अंतराल दिया जा सकता है? तो यह भी मैंने आपको बताया कि संसद के दो सत्रों के बीच में अधिकतम कितना समय हो सकता है, छह माह का समय हो सकता है। भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक किस संबंध में होती है? तो आपको याद रखना है कि साधारण विधेयक के बारे में, साधारण विधेयक के बारे में भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की जा सकती है। इसके अलावा संसद के दोनों सदनों का सत्रावसान कौन करता है? तो सत्र को समाप्त करने की शक्ति भी किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन, निम्न विधेयकों में से किसका एक भारतीय संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग विशेष बहुमत से पारित होना आवश्यक है, है ना? बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, काफी ध्यान देने वाला क्वेश्चन है। आपसे कह रहा है इनमें से कौन सा ऐसा विधेयक है जो भारतीय संसद के दोनों सदनों के द्वारा अलग अलग विशेष बहुमत से पारित होना आवश्यक होता है? तो आपको याद रखना है संविधान संशोधन विधेयक। संविधान संशोधन विधेयक जो होता है वो आपके संसद के दोनों सदनों के द्वारा विशेष बहुमत से पारित होना आवश्यक होता है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन, संसद के कुल सदस्यों का कितना भाग वैधानिक चैम्बर की मीटिंग बुलाने के लिए आवश्यक होता है, जिसे आप लोग क्या कहते हो? आप इसे सदन का कोरम कहते हो। अभी अभी अनुच्छेद 100 में कोरम पढ़ा के आया था, कितना होता है? तो कुल सदस्यों का एक बटा दस, मतलब कुल सदस्यों का एक बटे दस सदस्यों की उपस्थिति अनिवार्य होती है सदन की बैठक को चलाए रखने के लिए। और अगला क्वेश्चन है आपके लिए, भारत की संसद के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? पहला ऑप्शन, राष्ट्रपति lok sabha और राज्यसभा से संसद बनती है, सही है ये तो। दूसरा, lok sabha में मनोनीत सदस्य नहीं होते, ऐसा नहीं है भाई। राज्यसभा को भंग नहीं किया सकता, सही है। राज्यसभा के कुछ सदस्य राष्ट्रपति द्वारा नाम निर्देशित होते हैं, भाई ये वाला पॉइंट इसके अंदर गलत है। lok sabha में मनोनीत सदस्य नहीं होते, क्योंकि अभी भी मैंने बताया था अनुच्छेद तीन अनुच्छेद 331 के तहत राष्ट्रपति को यह अधिकार प्रदान किया गया है कि वो आंग्ल भारतीय समुदाय के दो सदस्यों को lok sabha में मनोनीत कर सकते हैं, लेकिन वर्तमान में जो व्यवस्था चल रही है उसके अनुसार अब दो आंग्ल भारतीय सदस्यों को मनोनीत करने की आवश्यकता नहीं समझी जा रही है। इसकी वजह से अब यह व्यवस्था समाप्त तो हो चुकी है। ठीक है, लेकिन याद रखिएगा ये वाला पॉइंट इस तरीके से लिखना कि lok sabha में मनोनीत सदस्य नहीं होते, ये यहां पर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा आपको याद रखना है भाई, इससे संबंधित पीडीएफ, यूट्यूब से संबंधित कोई भी पीडीएफ आपको TOPTAK एप्लीकेशन पर प्राप्त हो जाएगी। यहां पर आप TOPTAK एप्लीकेशन जैसे ही खोलेंगे तो वहां यूट्यूब पीडीएफ के नाम से आपको ऑप्शन मिल जाएगा, तो भैया वहां से जाकर आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा देखिएगा तो भैया मैथ्स का बाप कोर्स आपके लिए चल रहा है, जिसमें आपको 30 डेमो फ्री दिए आ रहे हैं, है ना भाई, गलती की कोई गुंजाइश नहीं है। जिन लोगों का मैथमेटिक्स कमजोर है उन लोगों के लिए विशेष ऑफर है, जाकर इसे ज्वाइन कर सकते हैं TOPTAK एप्लीकेशन से। इसके अलावा भाई मैथ्स का क्रैश कोर्स 20 दिन में 20 चैप्टर आपके फिनिश कराए जा रहे हैं, स्पेशल फॉर group d. ठीक है, और यहां पर आपको याद रखना है रीजनिंग का भी क्रैश कोर्स यहां पर चल रहा है मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए में, जिसमें आपको 20 दिन के अंदर 20 चैप्टर कंप्लीट किए जाएंगे। भाई वीडियो यदि पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो में किसी मस्त सी बेहतरीन सी इंफॉर्मेशन के साथ आपसे दोबारा मुलाकात करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।